नमस्कार दोस्तों, मैं दीपिका आप सभी का deepak gsacademy में स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग झारखंड प्रैक्टिस सेट की सीरीज को लेकर चल रहे हैं। तो हमने पिछले क्लास में बताया था कि झारखंड निर्माण से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उसे हमने तीन भागों में विभाजित कर कर पढ़ना था। तो आज हम चलते हैं अपने दूसरे पार्ट की ओर। तो हम बिना समय गंवाते हुए हम अपने दूसरे पार्ट के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, यानी कि हमारा चौसठवां नंबर प्रश्न है, सरायकेला व खरसावां देसी रियासतों को किस तिथि को उड़िया में मिलाने की घोषणा की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा ए, एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को। हमारा पैंसठवां नंबर प्रश्न है, सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ी-, उड़ीसा में विलय के खिलाफ इनमें से किस संगठन ने एक विला-, विशाल जनसभा का आयोजन किया था? तो इसका सही आंसर होगा सी, आदिवासी महासभा। हमारा छियासठवां नंबर प्रश्न है, सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ीसा में विलय के खिलाफ आदिवासी महासभा ने किस तिथि को एक विशाल जनसभा का आयोजन किया? तो इसका सही आंसर होगा ए, एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को। हमारा सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ीसा में विलय के खिलाफ आदिवासी महासभा ने किस स्थान पर एक विशाल जनसभा का आयोजन किया था? तो इसका सही आंसर होगा ए, खरसावां हाट मैदान। हमारा अड़सठवां नंबर प्रश्न है, सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ीसा में विलय के विरोध में आयोजित जनसभा इनमें से कौन सा नारा लगाया गया? तो इसका सही आंसर होगा बी, झारखंड अबुआ उड़ीसा जारी कबुआ। हमारा उनहत्तरवां नंबर प्रश्न है, सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ीसा में विलय के विरोध में आयोजित जनसभा में उड़ीसा पुलिस द्वारा चलाई गई गोली में लगभग कितने लोगों की मृत्यु हो गई थी? तो इसका सही आंसर होगा डी, सौ लोगों की। हमारा सत्रहवां नंबर प्रश्न है, सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ीसा में विलय के विरुद्ध में आयोजित जनसभा में उड़ीसा पुलिस द्वारा चलाई गई गोली की घटना को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सी, खरसावां गोलीकांड। हमारा इकहत्तर इकहत्तरवा नंबर प्रश्न है, खरसावां गोलीकांड के बाद भारत सरकार द्वारा सरायकेला व खरसावां रियासतों के उड़ीसा में विलय के प्रस्ताव को खारिज करते हुए उन्हें किस प्रांत में मिलाया गया? तो इसका सही आंसर होगा सी, बिहार प्रांत में। हमारा बहत्तरवा नंबर प्रश्न है, सरायकेला व खरसावां देसी रियास, रियासत कितने दिनों तक उड़ीसा प्रांत के अधीन रहा था, जिसके बाद उन्हें बिहार प्रांत में मिला दिया गया? तो इसका सही आंसर होगा बी, एक सौ उनचालीस दिन। हमारा तिहत्तरवा नंबर प्रश्न है, खरसावां गोलीकांड की घटना का प्रमुख कारण क्या था? तो इसका सही आंसर होगा सी, सरायकेला एवं खरसावां को उड़ीसा राज्य का अंग बनाना बनाना जाना। हमारा चौहत्तरवा नंबर प्रश्न है, यूनाइटेड झारखंड पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका सही आंसर होगा डी, उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। हमारा पचहत्तरवा नंबर प्रश्न है, यूनाइटेड झारखंड पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया? तो इसका सही आंसर होगा बी, जस्टिन रिचर्ड्स। हमारा छिहत्तरवा नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा बी, उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। हमारा सतहत्तरवा नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा ए, जयपाल सिंह। हमारा अठहत्तरवा नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी का गठन किस स्थान पर किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा सी, जमशेदपुर। हमारा उनासवीं नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी का पुराना नाम क्या था? तो इसका सही आंसर होगा सी, आदिवासी सभा। हमारा अस्सी नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा जयपाल सिंह। हमारा इक्यासी नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस पार्टी ने पृथक jharkhand राज्य निर्माण आंदोलन के दौरान आदिवासियों के साथ साथ गैर आदिवासियों का समर्थन भी प्राप्त किया? तो इसका सही आंसर होगा डी, झारखंड पार्टी ने।
हमारा बेरासीवा नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी के सदस्यों ने जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में झारखंड क्षेत्र के दौरे पर आए किस राष्ट्रीय स्तर के नेता से छोटा नागपुर संथाल परगना प्रांत के गठन हेतु सहयोग मांगा था? तो इसका सही आंसर होगा सी, जयप्रकाश नारायण। हमारा तिरासी नंबर प्रश्न है, दो जनवरी उन्नीस सौ बावन को रांची के मोह मोहराबादी मैदान में आम चुनाव हेतु आयोजित एक जनसभा में किस राष्ट्रीय स्तर के नेता ने जनता को संबोधित करते हुए पृथक झारखंड राज्य के निर्माण का विरोध किया था? तो इसका सही आंसर होगा बी, पंडित नेहरू। हमारा चौरासी नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी ने किस वर्ष पहली बार विधानसभा चुनाव में भाग लिया था? तो इसका सही आंसर होगा बी, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। हमारा पचासी नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ बावन ईस्वी उन्नीस सौ बावन के बिहार विधानसभा चुनाव में झारखंड पार्टी का चुनाव चिन्ह निम्न में से था। तो इसका सही आंसर होगा डी, मुर्गा। हमारा छियासी नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ बावन ईस्वी एकीकृत बिहार विधानसभा चुनाव में झारखंड पार्टी को कुल कितनी सीटें प्राप्त हुई? तो इसका सही आंसर होगा सी, तैतीस सीटें। हमारा सतासी नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ सत्तावन के उन्नीस सौ सत्तावन के विधानसभा चुनाव में झारखंड पार्टी को कुल कितनी सीटों पर विजय प्राप्त हुई थी? तो इसका सही आंसर होगा सी, बत्तीस सीटों पर। हमारा अठासी नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ बावन तथा उन्नीस सौ सत्तावन में बिहार विधानसभा में झारखंड पार्टी की ओर से किस विपक्ष का नेता बनाया गया था? तो इसका सही आंसर होगा सी, सुशील बागे। हमारा नवासी नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में जयपाल सिंह के आग्रह पर बम्बे के किस पारसी ने रांची से चुनाव लड़ा था? तो इसका सही आंसर होगा बी, मीनू मसानी। हमारा नब्बे नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस पार्टी ने सर्वप्रथम राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष पृथक झारखंड राज्य निर्माण हेतु अपनी सिफारिशें रखी थी? तो इसका सही आंसर होगा बी, झारखंड पार्टी ने। हमारा एक इक्यानवे नंबर प्रश्न है, राज्य पुनर् पुनर्गठन आयोग की टीम का रांची आगमन कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा ए, पाँच फरवरी उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में। हमारा बानवे नंबर प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष कितने जिलों को मिलाकर झारखंड राज्य के गठन का प्रस्ताव रखा गया था? तो इसका सही आंसर होगा बी सोलह। हमारा तिरानवे नंबर प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झार राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में बिहार के कुल कितने जिले शामिल थे? तो इसका सही आंसर होगा ए सात। हमारा चौरानवे नंबर प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में उड़ीसा के कुल कितने जिले शामिल थे? तो इसका सही आंसर होगा बी चार जिले। हमारा पंचानवे नंबर प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में बंगाल के कुल कितने जिले शामिल थे? तो इसका सही आंसर होगा सी तीन जिले। हमारा छियानवे नंबर प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष रखे गए झारखंड राज्य के गठन हेतु प्रस्तावित जिलों में मध्य प्रदेश के कुल कितने जिले शामिल थे? तो इसका सही आंसर होगा डी दो जिले। हमारा संतानवे नंबर प्रश्न है, बिहार विधानसभा में सर्वप्रथम किसने एक पृथक झारखंड राज्य का गठन किया? तो इसका सही आंसर होगा सी सीताराम जगतराम। हमारा अंठानवे नंबर प्रश्न है, किस तिथि को सीताराम जगतराम द्वारा बिहार विधानसभा में पहली बार पृथक झारखंड निर्माण का प्रस्ताव रखा गया? तो इसका सही आंसर होगा बी दस फरवरी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। हमारा निन्यानवे नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में सीताराम जगत राम द्वारा बिहार विधानसभा में प्रस्तुत अलग झारखंड राज्य निर्माण के प्रस्ताव पर क्या कार्रवाई हुई? तो इसका सही आंसर होगा सी, इस पर चर्चा के बाद इसे निरस्त कर दिया गया। हमारा सौवां नंबर प्रश्न है, झारखंड पार्टी का विलय निम्न में से किस पार्टी में किया गया? तो इसका सही आंसर होगा सी, कांग्रेस पार्टी में। हमारा एक सौ एकवां नंबर प्रश्न है, किस वर्ष झारखंड पार्टी का कांग्रेस पार्टी में विलय कर दिया गया? तो इसका सही आंसर होगा बी, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। हमारा एक सौ दूसरा नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस की सिफारिश पर झारखंड पार्टी का कांग्रेस पार्टी में विलय किया गया? तो इसका सही आंसर होगा डी, विनोदानंद झा। हमारा एक सौ तीनवा नंबर प्रश्न है, विनोदानंद झा कौन कौन थे जिनकी सलाह पर झारखंड पार्टी का कांग्रेस पार्टी में विलय किया गया? तो इसका सही आंसर होगा बी, बिहार के मुख्यमंत्री। हमारा एक सौ चारवां नंबर प्रश्न है, विनोदानंद झा के मुख्यमंत्रित्व काल में बिहार सरकार में जयपाल सिंह किस विभाग के मंत्री थे? तो इसका सही आंसर होगा सी, सामुदायिक विकास। हम एक सौ, हमारा एक सौ पांचवा नंबर प्रश्न है, राज्य जयपाल सिंह मुंडा की पत्नी जहाँ जहाँ आरा तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के मंत्रिमंडल में किस विभाग की उप मंत्री थी? तो इसका सही आंसर होगा बी, परिवहन व विमानन। हमारा एक सौ छठवां नंबर प्रश्न है, जयपाल सिंह मुंडा ने कांग्रेस पार्टी से किस वर्ष इस्तीफा दिया? तो इसका सही आंसर होगा सी, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। हमारा एक सौ सातवां नंबर प्रश्न है, जयपाल सिंह मुंडा द्वारा कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा देने के पीछे क्या कारण था? तो इसका सही आंसर होगा डी, झारखंड पार्टी को पुनर्जीवित करना। हमारा एक सौ आठवां नंबर प्रश्न है, झारखंड संयुक्त संघ का गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका सही आंसर होगा बी, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। हमारा एक सौ नौवां नंबर प्रश्न है, छोटा नागपुर संयुक्त संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा बी, सुखलाल देव सिंह। हमारा एक सौ दसवां नंबर प्रश्न है, इनमें से किस व्यक्ति को शेर ए छोटा नागपुर कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सी, राम नारायण सिंह। हमारा एक सौ ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, महात्मा गांधी ने किस व्यक्ति को छोटा नागपुर केसरी की उपाधि प्रदान की थी? तो इसका सही आंसर होगा सी, राम नारायण सिंह। हमारा एक सौ बारहवां नंबर प्रश्न है, महात्मा गांधी ने किस वर्ष राम नारायण सिंह को छोटा नागपुर केसरी की उपाधि प्रदान की थी? तो इसका सही आंसर होगा सी, उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में। हमारा एक सौ तेरहवां नंबर प्रश्न है, पृथक झारखंड राज्य के समर्थन में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इनमें से किस संगठन द्वारा Chota Nagpur separation the only solution नामक छत्तीस पृष्ठों की पुस्तिका का प्रकाशन किया गया? तो इसका सही आंसर होगा सी, छोटा नागपुर संयुक्त दल। हमारा 114 नंबर प्रश्न है, बिरसा सेवा दल का गठन किस वर्ष हुआ? तो इसका सही आंसर होगा सी, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। हमारा 115वां नंबर प्रश्न है, बिरसा सेवा दल की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा ए, ललित कुजूर। हमारा 116वां नंबर प्रश्न है और आज के प्रैक्टिस सेट का हमारा आखिरी प्रश्न है, बिरसा सेवा दल की स्थापना का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो इसका सही आंसर होगा आदिवासी आंदोलनों को मुखरता प्रदान करना। तो आशा करती हूँ कि आपको ये प्रैक्टिस अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। और आज के इस अगले कड़ी की प्रैक्टिस हम अगले क्लास में करेंगे। धन्यवाद।